हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sab Kuch Singh चैनल पर। और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने जा रहे हैं Joker Harley Criminal Sanity को लेके। तो ये दोस्तों डीसी का ब्लैक लेबल एडिशन है और इसमें स्टोरी थोड़ी सी डिफरेंट है। इसमें आपको Batman देखने के लिए नहीं मिलेगा, इसमें आपको वो हार्ले देखने के लिए नहीं मिलेगी जो यूजुअली हम देखते हैं। इसमें हार्ले का रोल डिफरेंट है, Joker का एक अलग तरीके का रोल है। वो सारी चीज़ें हम इसमें जानेंगे, क्या इसकी कहानी है, कितनी अच्छी वो कहानी है और किस तरह के Artwork इसमें यूज़ किए गए हैं, क्या इसका प्राइस है, कहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं। सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के अंत तक जानने के लिए मिल जाएंगी। आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, और हम करते हैं फटाफट से इस कॉमिक्स का फर्स्ट रिव्यू शुरू। तो दोस्तों Joker और Harley की हम बात करें तो इसका कवर आर्ट आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। और अगर हम बैक में आते हैं तो आपको एक बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके का आर्ट देखने के लिए मिलेगा। और आप यहाँ देख सकते हैं मर्डर is his art, यहाँ पे बात हो रही है Joker की। और दूसरा है कैचिंग किलर्स इज हर्स, यहाँ पे हार्ले गौतम पुलिस के साथ में काम करते हुए Joker के अगेंस्ट है। और इसका एक आप ये कहिए कि जो शुरुआत हुई थी वो पाँच साल पहले की स्टोरी लेके की जाती है, जिसमें हार्ले की एक हार्ले के एक दोस्त की हत्या होती है बहुत ही ग्रूसम तरीके से, और पाँच साल के बाद कुछ उसी प्रकार की हत्याओं का सिलसिला फिर से शुरू होता है। और उसको रोकने के लिए या उसमें खुद को लाने के लिए और एक एपेक्स प्रेडेटर की तरफ बढ़ते हुए आपको हार्ले इसमें देखने के लिए मिलेगी। तो Joker के साथ नहीं, Joker के खिलाफ खड़ी है। और यहाँ पे कोई Batman नहीं है, कमिश्नर गॉर्डन के साथ यहाँ पे आपको हार्ले देखने के लिए मिलती है। तो कोई एक बहुत ही डिफरेंट तरीके की स्टोरी है, उसका पूरा आपको बैकग्राउंड आपको यहाँ देखने के लिए भी मिल जाएगा। दोस्तों 2019 से 2021 तक की ये सीरीज रही है। इसके टोटल आठ इश्यूज आए हैं और उसके अलावा एक स्पेशल इशू आया है जो है Secret Files करके। इस बुक में बहुत खूबसूरती से आठ इश्यूज और उस Secret Files को भी इंक्लूड किया गया है। और इसमें जो Secret Files है दोस्तों वो चैप्टर पाँच के तौर पर आया है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ किस तरीके से। तो ये कुछ इसका दोस्तों बाहरी बातचीत हो जाती है। एक बार मैं इसके साइज़ की अगर बात करूँ तो डीसी के जो नॉर्मल Paper backs आपके आते हैं, ट्रेड Paper backs देखने मिलते हैं, तो उसके साइज से कुछ इसका साइज इस तरीके से हो जाता है। और अगर हम डीसी के कलेक्टर एडिशंस को रखें, हार्ड बाउंड एडिशन को रखें, तो साइज आपको लगभग कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिलेगा। इसका दोस्तों वही साइज है जो डीसी ब्लैक लेबल एडिशन में यूज करता है। अगर हम डेम से कंपेयर करें जो दूसरा ब्लैक लेबल एडिशन है तो उसमें साइज आपको बिल्कुल सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। तो इसमें ब्लैक लेबल का जो स्टैंडर्ड साइज है वो यहाँ पे रखा गया है। तो अब हम इसको ओपन करें तो इसके कवर पे दोस्तों ये हमारे पास एक जैकेट कवर आता है। इसके साइड में आप देखिए यहाँ एक बहुत खूबसूरत सी आर्ट में Joker को ड्रॉ किया गया है और यहाँ पे जो हमने फ्रंट में आर्ट देखी है उसी को रेड टिंट के साथ दिया गया है और यहाँ पे पूरा टाइटल हमको देखने के लिए मिलता है। बैक साइड में अगर हम आ जाएं तो इस जैकेट कवर को हटाते हैं, आपको हार्ले देखने के लिए मिलेगी और यहाँ पे आती है एक लाइन जो है हु इज द Joker. तो इसमें हम Joker को भी एक नए सिरे से जानने की कोशिश करते हैं। एक, एक अलग तरीके का Joker दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा जो कई लोगों को पसंद आएगा और कई लोग हो सकता है उसको एक मेन स्ट्रीम Joker से कनेक्ट ना भी कर पाएँ। तो दोस्तों इसकी स्टोरी जो है, अगर मैं एक पर्सनल ओपिनियन की बात करूं तो थोड़ा सा ये कहिए कि फ्लैट हो जाती है, क्योंकि हमको पता है इसमें क्या हो रहा है और कौन कर रहा है, तो वो जो एक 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 सस्पेंस बनने वाली चीज़ है ना, वो थोड़ा सा इसमें डाउन जाती है। लेकिन अब आप बोलेंगे कि उसको पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए, डेफिनेटली आप इसको रीड कर सकते हैं और रीड करने के बहुत सारे रीजंस हैं। स्टोरी अपने आप में जिस तरीके से की गई है और जिस तरीके से पूरी स्टोरी को बनाया गया है, कहीं कहीं जो पार्ट्स एंड होते हैं ना, उसके बाद जो दूसरे पार्ट के लिए सस्पेंस छोड़ा है, जो क्लिफ हैंगर एंडिंग्स छोड़ी जाती हैं, वहाँ थोड़ा सा ड्रॉबैक रहता है। लेकिन आप इसको एज अ कलेक्टेड एडिशन खरीद के पढ़ सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। और एंजॉय करने का रीज़न है इसका सबसे बड़ा जो है इसका Artwork. कहीं ना कहीं वो Artwork थोड़ा सा कंफ्यूज भी करता है, लेकिन Artwork काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दोस्तों इसमें देखने को मिलता है, जैसा आप ये फ्रंट में देख सकते हैं। ये है दोस्तों इसका पार्ट वन का, और ये इसका दोस्तों वेरिएंट कवर आपको देखने के लिए मिलता है। और अंदर अगर मैं आर्ट की बात करूं तो इसमें आर्ट में दोस्तों ये ब्लैक एंड व्हाइट कलर के टेक्सचर भी यूज़ किया गया है। इसमें दोस्तों आपको अंदर कलरफुल आर्ट देखने के लिए भी मिलेगी, एक इस तरीके की आर्ट जिसमें फोटोग्राफिक आर्ट होती है, उसको फिर बाद में कार्टूनिश फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, और कुछ इस तरीके की आर्ट जो एक प्रॉपर कॉमिक आर्ट है वो भी आपको देखने के लिए मिलेगी। इसमें दोस्तों कहानी को पढ़ते वक्त आपको थोड़ा सा कहिए कि अटेंटिव रहना पड़ेगा, क्योंकि इसमें कहानी कभी पाँच साल पीछे जाती है, फिर उसके तुरंत बाद चार साल, फिर कभी अर्लियर, कभी द नेक्स्ट डे. तो आपको यहाँ पे ये कलर्स थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको रीड करते जाएंगे तो आप समझ पाएंगे कि जितने भी पार्ट में आपको Harley देखने के लिए मिलेगी वो ब्लैक एंड व्हाइट में देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट का इस्तेमाल पास्ट इवेंट्स को दिखाने के लिए या पास्ट को डिपिक्ट करने के लिए नहीं किया गया है। Artwork दोस्तों आप देखिए, ये जो ब्लैक एंड व्हाइट वाले पार्ट्स हैं इसमें जो आर्ट है, जो प्रॉपर इंक्स का यूज़ किया गया है वो बहुत ज़्यादा बेहतर है। यहाँ दोस्तों अगर ये प्रॉपर मैं कहूँ कि अगर मैट में आ जाता तो शायद ये ब्लैक्स थोड़े और ज़्यादा उभर के आते, तब शायद थोड़ा और बेहतर लग सकता था, लेकिन अभी भी ये प्रॉपर अच्छा है। इसमें सिल्की मैट सा ये है, थोड़ा इसमें शाइन भी आपको देखने मिलेगी अगर आप लाइट की तरफ करके देखें तो, बट बहुत खूबसूरत ये आर्ट। फिर आ जाते हैं दोस्तों हम इस वाली आर्ट पे। यहाँ जो ये Artwork है इसमें आप देख सकते हैं कि ये फोटोग्राफिक है और इसको बाद में आर्ट के फॉर्म में कन्वर्ट किया गया है। इसकी वजह से क्या है ना, जो एक्सप्रेशंस हैं अगर आप इसमें देखें तो एक्सप्रेशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा निखर के आते हैं और आर्ट एक काफ़ी अच्छे से इसमें आपको एक फील भी देती है। फिर दोस्तों इसमें आप दूसरी आर्ट एक और देख सकते हैं जो आपको प्रॉपर एक कॉमिक आर्ट देखने के लिए मिलती है। हल्की सी एक Batman की इसमें आपको झलक भी देखने के लिए मिलेगी, कैसे कहानी से कनेक्ट होती है वो सारी चीज़ें आपके सामने आएंगी। ये दोस्तों शुरू होता है चैप्टर टू, इसका आप कवर आर्ट देखिए। तो कुछ इसी तरीके से बेहतरीन आर्ट के साथ, तो मैं यही बोल रहा हूँ दोस्तों, कहानी जहाँ जहाँ थोड़ी वीक पड़ती है वहाँ इसका Artwork आपको इस Comics के एक्सपीरियंस को एंजॉयबल बना देता है। आप देख सकते हैं Harley वाला सारा पार्ट ब्लैक एंड व्हाइट में आ जाता है और फिर ये दोस्तों जिस आर्ट का मैंने अभी डिस्कशन किया था वो आपको देखने के लिए मिलती है। फिर दोस्तों हार्ले की कहानी में जहाँ जहाँ Joker आता है तो इसमें दोस्तों इसके ग्रीन हेयर्स और जो ये स्कार मार्क्स हैं इसके लिए कलर्स का यूज़ करके, बाकी सब ब्लैक एंड वाइट यूज़ करके इन पेजेस को कुछ बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाया गया है। बीच में दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था Secret Files, अगर आप रीड करें तो कंफ्यूज मत होइएगा कि आठ पार्ट के बीच में पांचवा पार्ट ये कैसे हो गया। ये Secret Files वाला पार्ट है दोस्तों, इसमें Joker की ड्रॉ किए हुए Artwork, Joker की एक, एक प्रॉपर फाइलिंग की उसने किस तरीके से मर्डर्स किए, किस किस के मर्डर्स किए, एक पूरी Secret File आपके सामने लेकर आए आते हैं जिसमें आ, सारी आ, जो आ, कहानी से रिलेटेड जो भी इनकी फाइल्स हैं, जो भी इसमें एविडेंसेस हैं या जो भी Joker ने ड्रॉ किया है, उस तरीके की सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने के लिए मिलेंगे। तो ये एक स्पेशल एडिशन था मेन स्ट्रीम कहानी से जो उसके फैक्ट्स हैं उनसे जुड़ा हुआ, लेकिन अगर आप उसको नहीं भी पढ़ते हैं, अगर ये तो मैं आपको तब कहता जब आप इंडिविजुअल एडिशन ले लेते हैं, यहाँ तो आपको ये बोनस तौर पे मिल ही जाता है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों ये Secret Files आपके सामने आ जाती हैं। फिर आपके चैप्टर सिक्स शुरू हो जाता है, जो इस बुक के हिसाब से चैप्टर सिक्स है, लेकिन अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो ये आपकी दोस्तों इशू नंबर पाँच है, यानी कि यहाँ से थोड़ा सा पैटर्न चेंज होता है, तो कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप देखिए इसकी खूबसूरत आर्ट, बेहतरीन स्टोरी लाइन भी काफ़ी अच्छा है। एक मतलब टेन ऑन टेन तो नहीं है और ये नहीं कह सकते कि एक ब्लॉकबस्टर स्टोरी इसमें आपको देखने के लिए मिलेगी, लेकिन हाँ एक वन टाइम रीडेबल एक अच्छी स्टोरी आप इसमें देख सकते हैं। और अगर आप बहुत ज़्यादा कॉमिक्स को प्रॉपरली फॉलो नहीं करते आते Batman को, तो आपको इतना ज़्यादा इसमें फ़र्क भी पता नहीं चलेगा, क्योंकि Joker के बहुत सारे वेरिएंट आजकल हम देखते आ रहे हैं। तो ये काफ़ी लोगों का फेमस भी, फेवरेट भी हो सकता है और काफ़ी लोगों को नापसंद भी आ सकता है, लेकिन ओवरऑल इस कॉमिक का Artwork, इस कॉमिक्स के अंदर एक, एक एक्सपेरिमेंट, जैसे आप देखिए the next day आ जाता है, फिर यहाँ पे पीछे अचानक से आप पाँच साल पहले अर्लियर अर्लियर, तो ये कुछ आपको दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। तो इसमें कुछ चीज़ें आपके लिए छोड़ दी जाती हैं। Artwork की मैं ओवरऑल बात करूँ तो बहुत अच्छा है। एक आध जगह पे अगर आप मतलब बहुत ही ज़्यादा मतलब क्रिटिक होकर इस चीज़ में जाएंगे तो शायद आपको लगेगा कुछ जगह पे एक्सप्रेशंस डाउन हो जाते हैं, लेकिन ऐसा भाई हम जैसे रीडर्स को जो सिर्फ एंजॉय करना जानते हैं आर्ट को और इतना ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाते, वो इसको प्रॉपर्ली दोस्तों एंजॉय कर पाएंगे। ये इसमें कुछ दोस्तों एडिशनल पेजेस दिए गए हैं बिहाइंड the painted smile, किस तरीके से कैरेक्टर्स ड्रॉ किए गए, क्या उनके लिए जो पोजेस थे वो प्रैक्टिस किए गए, क्या क्या उनके लिए ड्रॉ किए गए, क्या क्या कंसेप्ट तैयार किए गए थे और कैसे स्टोरी का ये जो ब्रेकडाउन है उसको किया गया, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ एडिशनल तौर पर देखने के लिए मिल जाती हैं। तो ये दोस्तों आपके पास आ जाता है Joker और Harley Criminal Sanity का इशू हार्ड बाउंड एडिशन, जिसको आप परचेज कर सकते हैं अमेजोन से। लिंक इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप परचेज करना चाहें तो आप लिंक पे क्लिक करके परचेज कर सकते हैं। अगर आपने इसको पढ़ा है तो अपने व्यूज़ मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए, और अगर नहीं पढ़ा है तो इसके Artwork को देख के, इसकी स्टोरी को लेके जो थोड़ा सा मैंने आपको हिंट दिया है, क्या आप इसको पढ़ना चाहेंगे या नहीं, सारी बातें बताइए कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द ऐसे ही ढेर सारे वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।